आज की वीडियो में बताने वाले हैं कि आप अपने YouTube channel में बैंक अकाउंट कैसे लिंक कर सकते हो, जिससे जो आपका YouTube का जितना भी कमाया हो पैसा है वो आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र हो सके। तो यहाँ पे जब आपका YouTube channel मोनेटाइज हो जाता है और आप वीडियो से पैसा कमाने लग जाते हो तो आपको अपना एक बैंक अकाउंट अपने YouTube channel पर लिंक करना होता है। इसके लिए क्या करोगे, यहाँ पर आपको गूगल एडसेंस आपको एक वेबसाइट मिल जाएगी, गूगल एडसेंस आपको सर्च करना है और यहाँ पे सर्च करने के बाद में जो भी फर्स्ट वेबसाइट आ जाएगी उसके ऊपर आप क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद में यहाँ पे जो आपने YouTube channel पे जो आईडी लगाई थी यहाँ पे आपको लॉगिन कर लेना है, या फिर आप गेट स्टार्टेड के ऊपर यहाँ पे ऑप्शन दिख जाएगा, आपको गेट स्टार्टेड के ऊपर आपको क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद में यहाँ पे जो भी आपने YouTube channel में अपनी जीमेल आईडी लगाई होगी यहाँ पे दिख जाएगी, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना होगा। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करोगे आपका गूगल एडसेंस यहाँ पे ओपन होके आ जाएगा। गूगल एडसेंस का जो इंटरफेस होता है कुछ इस तरह से होता है, जो पैसा यूट्यूब का होता है गूगल एडसेंस की तरफ से ही आपको मिलता है। तो इसके लिए यहाँ पे देख सकते हो आपको दिख जाएगा एडसेंस फॉर यूट्यूब। उसके बाद में यहाँ पे सबसे नीचे देखना है आपको पेमेंट, पेमेंट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है और पेमेंट के ऊपर क्लिक करने के बाद में पेमेंट इन्फो का ऑप्शन यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। आपको इन्फो के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप पेमेंट इन्फो के ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पे जितना भी आपका पैसा होगा यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो यहाँ पे थोड़ी देर आपको वेट करना है जब तक ये पेज लोड हो रहा है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो जितना भी डॉलर आपका बना होगा, जितना भी आपने पैसा कमाया होगा, सारा चीज़ यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा। हंड्रेड डॉलर के बाद ही आपको पैसा जो होता है इक्कीस सौ छब्बीस तारीख के बीच में आपको बैंक अकाउंट में दे दिया जाता है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रहे। इसके लिए सबसे पहले आपको गूगल एडसेंस जो है पिन आता है वो वेरीफाई करना होता है, पैन कार्ड वेरीफाई करना होता है, उसके बाद में आपको बैंक अकाउंट डालने होते हैं। अब यहाँ पे ऐड पेमेंट मेथड के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही हम यहाँ पे ऐड पेमेंट के मेथड के ऊपर जैसे हम क्लिक करेंगे यहाँ पे दूसरा पेज खुल के आ जाएगा, जहाँ से आपको बैंक की सारी डिटेल्स डालनी होती हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो फर्स्ट यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे आईडी जो है वो ऑप्शनल है, यहाँ पे आपको डालने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद में सेकंड पे आ जाता है name on bank account. Bank account में जो भी आपका नाम है वो आपको डाल देना है यहाँ पे। उसके बाद में जब आप अपना नाम डाल देंगे फिर आता है बैंक नेम, जो भी आपका बैंक नेम होगा वो यहाँ पे आपको बैंक नेम डाल देनी है। और बैंक नेम डालने के बाद में जो भी आपका आईएफएससी कोड होता है वो आपके पासबुक में लिखा होता है, आप देख ही लीजिएगा, वही आईएफएससी कोड आपको यहाँ पे डाल फिलअप करना होता है। तो यहाँ पे आईएफएससी कोड, उसके बाद में स्विफ्ट कोड, हर एक बैंक का एक अलग-अलग स्विफ्ट कोड होता है, तो ध्यान दीजिएगा स्विफ्ट कोड आपका सही सही यहाँ पे डालना होगा, अगर गलत हो जाएगा तो पैसा आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र नहीं होगा। उसके बाद में अकाउंट नंबर, ये सारी डिटेल्स आपको डालने के बाद में सबसे नीचे यहाँ पे टिक का ऑप्शन मिल जाएगा, टिक कर दीजिएगा। उसके बाद में सेव के ऊपर यहाँ पे क्लिक कर दीजिएगा। लेकिन जब आप सब चीज़ें यहाँ पे डिटेल डालोगे तो यहाँ पे अपना जो आईएफएससी कोड है, स्विफ्ट कोड है, अकाउंट नंबर है, वो चीज़ आपको ध्यान देना है कि ये सही सही यहाँ पे पड़ी होनी चाहिए। उसके बाद में आप सेव के ऊपर क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही आप यहाँ पे सेव के ऊपर क्लिक कर दोगे, उसके बाद में जो भी यहाँ पे अपडेट का ऑप्शन आ रहा था और एक्शन का बटन शुरू में आपको देखने के लिए मिल रहा था, वो अब यहाँ पे नहीं आएगा। अब यहाँ पे आपका जो बैंक अकाउंट है देख सकते हो यहाँ पे लिंक हो चुका है। और उसके बाद में 21 से लेकर के 26 तारीख के बीच में जितना भी पैसा आपका बनेगा, चाहे आपका सौ डॉलर बने, डेढ़ सौ डॉलर बने, दो सौ डॉलर बने, वो आपके बैंक अकाउंट में तुरंत आ जाता है इक्कीस सौ छब्बीस तारीख के बीच में। तो इस तरह से आप अपने bank account को अपने YouTube channel पर डाल सकते हो। तो जब आपका YouTube channel मोनेटाइज हो जाता है चार हज़ार घंटों के बाद में और एक हज़ार सब्सक्राइब्स के बाद में, तो आपका YouTube channel मोनेटाइज हो जाएगा, आपके वीडियो में ऐड आना स्टार्ट हो जाएंगे। उसके बाद में आपको यहाँ पे जो गूगल एडसेंस में आपको यूएस टैक्स इन्फॉर्मेशन डालनी होती है, उसके बाद में पैन कार्ड डाल करके अपनी आइडेंटिटी जो भी होती है वेरीफाई करनी पड़ती है। उसके बाद में जब दस डॉलर आपके अकाउंट में आ जाएंगे तो गूगल एडसेंस की तरफ से पिन आपको वेरीफाई करना होता है, फिर अपना बैंक अकाउंट।